Hello everyone, welcome back to my channel. So आइए आज की इस वीडियो में Class 10th विषय Biology का चैप्टर नियंत्रण एवं समन्वय से इंपॉर्टेंट Objective Question देखने वाले हैं, जो कि आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि क्या कहलाती है? तो मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि जो कहलाती है वो लीवर कहलाती है। क्या कहलाती है? लीवर कहलाती है। सो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा लीवर। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, ग्वाइटर अथवा घेगा पनपता है। तो, तो ग्वाइटर अथवा घेगा कहाँ पनपता है? तो ये आपका आयोडीन की कमी से पनपता है। ओके, घेगा रोग किसके कमी से होता है? आयोडीन की कमी से, नमक की कमी से। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो घेगा रोग होता है। वही क्वेश्चन फिर से बना है, आयोडीन की, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो घेगा रोग होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति संतुलन का अनुरक्षण करता है? तो वो मस-, वो अनुमस्तिष्क है। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, अनुमस्तिष्क। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इंसुलिन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? तो मधुमेह रोग होता है, जिसे हम लोग, जिसे हम लोग आम भाषा में शुगर पेशेंट भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मधुमेह रोग। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण होता है, तो वो होता है तं-, तंत्रिक एवं रसायनों द्वारा, तंत्रिक एवं रसायनों द्वारा। Option number C right answer होगा। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, एंड्रोजेन है, तो एंड्रोजन क्या है? वो नरलिंग हार्मोन है। नरलिंग के द्वारा जो है हार्मोन जो निकलता है वो एंड्रोजेन हार्मोन कहलाता है, नरलिंग हार्मोन से ये निकलता है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, एस्ट्रोजन स्रावित होता है, तो एस्ट्रोजन जो है वो वृषण द्वारा स्रावित होता है, वृषण के द्वारा। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, वृषण के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, तंत्रिका तंत्र का भाग है, तंत्रिका तंत्र का इसमें से कौन सा भाग है? तो इनमें से सभी के सभी तंत्रिका तंत्र के ही भाग कहलाते हैं। जैसे मस्तिष्क, ये भी तंत्रिका तंत्र का एक भाग है, रीढ़ ये भी तंत्रिका तंत्र का एक भाग है, रज्जु ये भी तंत्रिका तंत्र का एक भाग है, यानी कि इनमें सभी option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्ट्रोन एवं रिलैक्सिन हार्मोन नावित होते हैं? तो वो अंडाशय से नावित होते हैं। किससे नावित होते हैं? अंडाशय से। मीन्स फीमेल में ये जो है हार्मोन्स पाए जाते हैं फीमेल में, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, इनमें से कौन सा मादा जनन हार्मोन है? तो इनमें से प्रोजेस्ट्रो, प्रोजेस्ट्रोन ये भी मादा जनन हार्मोन है, एस्ट्रोजन ये भी मादा जनन हार्मोन है, एस्टियोड, एस्टियोल ये भी आपका मादा जनन हार्मोन है। यानी इनमें सभी, ये सभी के सभी उपर्युक्त सभी क्या है, मादा जनन हार्मोन कहलाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ जानवर जुगाली करते हैं तो वो भोजन के पाचन के लिए, ओके, जुगाली करते हैं भोजन के पाचन के लिए। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भोजन के पाचन के लिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, किसे रासायनिक दूत कहा जाता है? सो हार्मोन को जो है रासायनिक दूत कहा जाता है हार्मोन को, ऑप्शन नंबर सी। शरीर का संतुलन बनाए रखता है, तो शरीर का संतुलन कौन बनाए रखता है? तो वो सेरिबेलम बनाए रखता है। सो ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा, सेरिबेलम। किशोर अवस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तन का कारण है, तो क्या कारण है? तो इसमें से दोनों कारण है, एक टेस्टोस्टेरोन और दूसरा एस्ट्रोजेन, ओके, इन दोनों हार्मोन्स के कारण जो है किशोरावस्था में शरीर में क्या होता है, परिवर्तन होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। सो इसका ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, निम्नांकित में कौन पादप हार्मोन नहीं है? तो इसमें से ऑप्शन नंबर डी जो है ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन जो है वो एक पादप हार्मोन नहीं है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, इनमें से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? सो यकृत जो है वो अंतःस्रावी ग्रंथि में नहीं आता है, ठीक है। So option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्न में कौन पिट्यूटरी ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन है? तो एंड्रोजन, एंड्रोजन पिट्यूटरी ग्रंथि से यानी कि मास्टर ग्रंथि जिसे हम लोग कहते हैं उससे निकलने वाला हार्मोन है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एंड्रोजन, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, तंत्रिका तंत्र की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? तो न्यूरॉन कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा न्यूरॉन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके लिए है, ठीक है, अच्छे से इसे आप याद कर लेना, ठीक है। निम्न लिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? तो इसमें से जो डी है साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन जो है ये एक पादप हार्मोन है, ठीक है।
चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को कहते हैं, तो इसे हम लोग सिनेटिक दरार यानी कि सिनेप्स, इंग्लिश में कहे तो सिनेप्स भी कहते हैं, अदर नाम इसका है, ठीक है। चलिए इसे हम लोग सिनेटिक दरार कहते हैं यानी कि सिनेप्स कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, दो न्यूरॉनों के संपर्क बिंदु को क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग सिनेटिक दरार यानी कि सिनेप्स कहते हैं। तो इसका भी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई, बी राइट आंसर, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, थायरोक्सिन का स्रवण कहाँ होता है? थायरोक्सिन का स्रवण जो होता है वो थायराइड ग्रंथि के द्वारा होता है, तो इसका option number A right answer हो जाएगा, थायराइड ग्रंथि के द्वारा, ठीक है। मानव में डायलिसिस थैली है, तो नेफ्रॉन जो है वो डायलिसिस थैली कहलाता है मानव का, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है, भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो भोजन का पचना अभी मैंने पिछले चैप्टर में जैव प्रकार में बताया था कि वो एक उपचयन, उपचयन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है उपचयन, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, एंड्रीजन, एंड्रीन, एड्रीनलिन हार्मोन, एड्रीनलिन हार्मोन स्रावित होता है, तो वो जो है वो अधिवृक्क ग्रंथि के द्वारा एड्रीनलिन हार्मोन स्रावित होता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा अंग संवेदी ग्राही नहीं है? तो दिमाग जो है आपका जो है संवेदी ग्राही नहीं है, ठीक है, option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख, देख लेते हैं, मेरु रज्जु निकलता है, तो मेरु रज्जु मेडुला से निकलता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मेडुला से। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्न में से कौन गैसीय अवस्था में पाया जाता है? तो इथाइलिन, इथाइलिन जो है ये गैसीय अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, एंड लास्ट ये हमारा क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन पादप हार्मोन नहीं है? तो ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन ये एक पादप हार्मोन नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सो आज के लिए इतना ही। आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। So thank you.